अक्सर मैं लोगों को कहते हूँ सुनता हूँ सादकों के मेल पढ़ता हूँ वर्टसप पे चैट पढ़ता हूँ तो मैं देखता हूँ मैं सुनता हूँ कि सादक ध्यान को छोड़ना चाते हैं सिर्फ इसलिए कि उनको कुछ ऐसे अनभव हुए है जिन अनभवों के कारण उन ऐसे अनभव होते हैं कुछ गुप्त अनभव होते हैं या कुछ इस तरीके के अनभव होते हैं जो संकेत हैं इस ब्रह्मांड के इस ब्रह्मांडी उर जाके तो आपको ध्यान बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहिए अगर आप ध्यान करते हैं तो नीचे ध्यान या meditation टाइप कमेंट में करिए meditation साधना टेक्निक्स मैं अशिश आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों ये पांच अनुभव हैं जो बहुत गुप्त हैं और लोगों साधकों को होते हैं जब ये अनुभव आपको होते हैं जब इन्हें आप महसूस करते हैं तो अगर ये आपके साथ हो रहे हैं तो आपको किसी भी हाल में ध्यान को छोड़ना नहीं है बलकि दुगनी तेजी से बढ़ा देना है अनुभव नमबर एक प्रकाश का दिखना अकसर साथकों को अपने आग्या चकर पे ध्यान में प्रकाश दिखता है किसी को वाइलेट कलर दिखता है किसी को यलो किसी को वाइट अलग-अलग प्रकार होते हैं अगर ये दिख रहे हैं तो आप समझें कि आपका जो ध्यान है बहुत अच्छा जा रहा है बहुत बढ़िया जा रहा है और बिलकुल सही जा रहा है दूसरा अनभव देवी देवताओं के या इश्ट के दर्शन करना ये एक बहुत अच्छा संकेत है कि अगर ध्यान में देवी देवताओं के या इस्ट के दर्शन होते हैं आप समझे कि आप बहुत पुन्यवान हैं बहुत भागिशाली हैं कि आप देवी देवताओं के दर्शन उसमें प्राप्त कर पाते हैं अगर ऐसा भी हो तो भी आपको ध्यान बिलकुल नहीं छोड़ना चाहिए तीसरा ये अनुभव जो है ब्रमूरत में होता है या संध्याकाल पे होता है ऐसा देखा गया है हलाकि हो कभी भी सकता है लेकिन ब्रमूरत और संध्याकाल में इसके चांस बहुत जादा होते हैं मीठी मीठी चन्दन सी गुलाप की सुगन दाना अगर आपको फूलों की गुलाप की चन्दन की सुगन मेंसूस होती है तो आपको ध्यान बिलकुल नहीं छोड़ा चाहिए आप ये समझें कि आप द्यान के उस फेज में है कि ये दैवी शक्तिया आपको स्वेम ध्यान कराना चाहती है और स्वैम ध्यान आपके साथ आपको सहयोग करना चाहती है नाद सुनाई पड़ना यह एक बहुत उच्छा वस्ता होती है जब एक सादक ध्यान में आके बढ़ता है तो उसे नाद सुनाई पड़ते हैं किसी को डमरो सुनाई पड़ता है किसी को नगाला सुनाई पड़ता है और उसका एक अंतिल लवल होता है बांसूरी का वो सुनाई पड़ती है तो अगर आपको नाद सुनाई पड़ रहे हैं तो आप समझे कि आप ध्यान की उतकरस्ट वस्था की ओर धीरे धीरे जा रहे हैं और आप ध्यान के लिए ही बने हैं और एक पांचवा अनभव जो सादकों को होता है और सादक उसे समझ नहीं पाते सादक को लगता है कि वो डिप्रेशन में है या वो डिप्रेशन की तरफ जा रहे हैं उनको ये भी समझ में नहीं आता कि ये एक ऐसा अनभव है कि अगर ये अनभव आपको होने लगा तो आप समझ लिजे अगर ध्यान में कोई और अनभव भी नहीं हो रहा है न तो आप ध्यान कभी छोड़ेंगे नहीं ये अनभव है blank इस्थिति मतलब ना सुख में सुख मिलेगा ना दुख में दुख मिलेगा दोनों इस्थिति में उस तुरिया अवस्था में ऐसी इस्थिति आपकी होगी कि आप ध्यान करते जाएंगे करते जाएंगे और blankness आपकी भढ़ती जाएगी जब ये blankness ये खाली पन ये निराकार स्वरूप भड़ता जाएगा तो आप समझें कि आप ध्यान की उत्करष्ट अवस्था की ओर जा रहे हैं और आप ध्यान करने के लिए ही बने हैं Meditation ध्यान साधना टेक्निक आपके अपने चनल में आपका स्वागत है हमारे चनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को क्लिक करें जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और हमारे मिशन को सफल आपने